आज हम पढ़ेंगे RNA के बारे में। RNA क्या है? पहली बात ये क्या सिंगल स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर होता है। सिंगल स्टैंडर्ड मतलब जैसे कि RNA में, जैसे कि DNA होता है, DNA में क्या डबल स्ट्रैंड्स प्रेजेंट रहती है, लेकिन RNA में क्या सिंगल स्ट्रैंड प्रेजेंट रहती है, ये ऐसी, ठीक है। अब जो चेन, चेन RNA की जो चेन बनती है वो क्या एंड टू एंड पॉलीमराइजेशन से बनती है राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के। और जो पेंटोज शुगर इसमें प्रेजेंट रहती है वो कौन सी होती है? राइबोज शुगर। अब और इसमें एक अलग बात होती है, जैसे कि अब DNA की बात लें तो उसमें कौन से नाइट्रोजनस बेसेस प्रेजेंट होते हैं? एडेनिन, थाइमीन, यूरे, वो साइटोसिन और फिर ग्वानिन। लेकिन इसमें थाइमीन की जगह यूरेसिल प्रेजेंट होता है। यू इस और यही एक मेन डिफरेंस है RNA और DNA के बीच में। अब जैसे कि अपन ने DNA के फंक्शन में पढ़ा था कि वो ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस के थ्रू RNA बनाता है, वैसे ही सेम चीज़ है कि ये ऑब्टेन होगा ट्रांसक्रिप्शन से DNA के। और इसका स्ट्रक्चर कैसा रहता है, हमने अभी शुरू में ही पढ़ा कि सिंगल स्टैंडर्ड होता है ये। लेकिन कुछ वायरसेस में जैसे कि रियो वायरस हुआ या टीएमवी हुआ या येलो मोसाइक वायरस हुआ, इन सब में कैसे RNA डबल स्टैंडर्ड फॉर्म में प्रेजेंट रहते हैं। और सिंगल स्टैंडर्ड RNA जो रहता है वो सर्टेन रीजन्स पे या कुछ ऐसा कह लो कि ना कुछ जगहों पे फोल्डेड रहता है या फिर पूरा फोल्डेड रहता है, जिसकी वजह से वो एक क्या हेयर पिन लाइक स्ट्रक्चर बनाता है। और ये अभी अपन ने शुरू में पढ़ा कि ना थाइमीन की जगह यूरेसिल प्रेजेंट रहता है RNA में। और कुछ और कुछ वायरसेस ऐसे होते हैं जिसमें RNA कैसा हेरिडिटरी मटेरियल की तरह एक्ट करता है, उसे अब वो RNA को अपन क्या कहेंगे? जेनेटिक RNA. और और जब RNA क्या करेगा, DNA के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करेगा, उसे अपन बोलेंगे नॉन जेनेटिक RNA. ये हो गए जेनेटिक और नॉन जेनेटिक टाइप्स के RNA. अब स्ट्रक्चर इसका कुछ इस टाइप का दिखता है। अब टाइप्स की बात करते हैं। Generally T R N A, R R N A, M R N A, ये तीन मेन टाइप्स होते हैं RNA के। लेकिन और भी हैं जैसे कि small nuclear RNA, small cytoplasmic RNA और जेनेटिक RNA. सबसे पहले हम देखेंगे आर आर एन ए यानी कि राइबोसोमल RNA. अब आर आर एन ए क्या है? ये कंस्टिट्यूएंट है राइबोसोम्स का। अपन ने सुन जैसे ही कहा कि ये क्या है, राइबोसोमल RNA, तो इतना तो हो ही गया, ये एक लाइन तो हो ही जाएगी कि ये कंस्टिट्यूएंट है आर एन राइबोसोम्स का। अब ये एक पॉइंट है कि ये सबसे ज़्यादा अबंडेंट RNA है और जो seventy to eighty percent constitute करता है टोटल RNA का। आ, ये वही बात है कि R R N A means ribosomal R N A, ये मैंने नीचे लिख दी है। अब ये क्या एक सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट के बेसिस पे अगर अपन इनको डिवाइड करें तो यूकारियोट्स में ये चार टाइप के होते हैं, twenty eight S, eighteen S, five S और फाइव पॉइंट एट एस। और प्रोकारियोट्स में ये तीन टाइप के होते हैं, twenty three S, eight, sixteen S और फाइव एस। अब twenty eight S, five point eight S और फाइव ए एस क्या लार्जर सब यूनिट में होते हैं राइबोसोम्स के अंदर, जबकि एटीन एस और सिक्सटीन एस स्मॉलर यूनिट में पाए जाते हैं राइबोसोम में। अब इसका एक फंक्शन होता है आर आर एन ए का, वो क्या फंक्शन है कि ये क्या करता है, बाइंड करते हैं प्रोटीन मॉलिक्यूल्स को, बाइंड बाइंड करते हैं प्रोटीन मॉलिक्यूल्स को और राइबोसोम्स को बनाते हैं। अब टी आर एन ए बात करते हैं। टी आर एन ए का स्ट्रक्चर बहुत फेमस है और ये बहुत बार आता भी है। तो टी आर एन ए क्या है, ट्रांसफ़र आर एन ए। ये सबसे ज़्यादा स्मॉलेस्ट आर एन ए है। क्या है, सबसे ज़्यादा स्मॉलेस्ट आर एन ए है पूरे आर एन ए में। अब ये क्या है, टेन टू फिफ्टीन परसेंट रखता है टोटल आर एन ए का। और फिर इसका मॉलिक्यूलर वेट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड डाल्टन समथिंग होता है। इसे अपन सॉल्यूबल आर एन ए भी कहते हैं। सॉल्यूबल आर एन ए क्यों क्यों कहते हैं, क्योंकि ये one M N A C L में सॉल्यूबल है। अब इसे एडेप्टर आर एन ए भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये क्या अमीनो एसिड्स को कैरी करते हैं to the site of protein synthesis, protein synthesis के साइट तक उसे कैरी करते हैं। अब ये क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट आर एन ए, ये अभी अपन ने पढ़ा, तो ये क्या seventy five to something ninety five nucleotide से मिलकर बना होता है बस। और टी आर एन ए क्या ट्वेंटी टाइप्स के होते हैं, twenty types of amino acids के होते हैं, इस वजह से टी आर एन ए भी ट्वेंटी टाइप्स के होते हैं। अब जो टी आर एन ए वो भी सिंगल स्टैंडर्ड है, ऑब्वियस सी बात है कि ये आर एन ए का टाइप है तो ये सिंगल स्टैंडर्ड तो हो गई। लेकिन इसमें एक बात रहती है कि ये ना इतनी ज़्यादा इसमें फोल्डिंग्स होती हैं कि ये डबल स्टैंडर्ड दिखते हैं, सिंगल स्टैंडर्ड होने के बावजूद भी। अब टी आर एन ए क्या करते हैं, ट्रांस, इसका एक फंक्शन है ये कि ये क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं अमीनो एसिड को to the site of protein synthesis. और इसका एक स्ट्रक्चर है ये, इसमें ये चार लूप्स होती हैं, first loop, second loop, third loop और फोर्थ लूप, जिसे अपन first arm, second arm, third arm, fourth arm भी कह सकते हैं। अब फर्स्ट आर्म में फाइव डैश एंड होता है और थ्री डैश एंड होता है, और ये बहुत ज़्यादा इसमें फोल्डिंग से इस वजह से ये क्या डबल स्टैंडर्ड दिख रहा है, लेकिन ये सिंगल स्टैंडर्ड है। फिफ्थ एंड पे ग्वानिन प्रेजेंट होता है और थर्ड एंड पे सी सी ए ग्रुप और एक फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होता है जो कि क्या है, ओ एच है। अब फर्स्ट आर्म को क्या कहते हैं अपन, activated amino acid attachment site. यहाँ पे इसे क्या कहेंगे, activated amino acid attachment site.
अब इसमें एक ये ये जो लंबा वाला पार्ट दिख रहा है, इसे अपन बोलेंगे स्टेम और ये इसे लूप बोलेंगे। स्टेम में क्या रहते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड्स प्रेजेंट रहते हैं, जबकि लूप में हाइड्रोजन बॉन्डिंग एब्सेंट रहती है। ऐसा क्यों है, ये भी हम सीखे, पढ़ेंगे आगे। अब जो सेकेंड आर्म है, उसे अपन टी साई सी बोलते हैं। टी मतलब थाइमीन। अब अपन ने अभी पढ़ा था कि यूरेसिल प्रेजेंट होता है RNA में, तो थाइमीन तो होता ही नहीं है, लेकिन ये एक पर्टिकुलर एक ऐसा आर्म है जिसमें यूरेसिल की जगह थाइमीन प्रेजेंट होता है और यही एक कारण है कि लूप में क्या होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग एब्सेंट होती है। और फिर साई मतलब साई एक एबनॉर्मल बेस है जिसे अपन स्यूडो यूरेसिल बोलते हैं। स्यूडो यूरेसिल क्या है? एबनॉर्मल बेस है जो लूप में पाया जाता है। फिर साइट सी मतलब साइटोसिन। और सेकेंड आर्म की हेल्प से अपन टी आर एन, ये सेकेंड आर्म की हेल्प से टी आर एन ए combine होता है लार्जर सब यूनिट से राइबोसोम्स की। अब, अब इसमें एक वेरिएबल आर्म भी होता है। ये, ये जो वेरिएबल आर्म है इसके ज़्यादा कोई फंक्शंस नहीं है। और इसमें एक थर्ड आर्म होता है एंटी कोडॉन लूप या आर्म, जो क्या सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और सबसे ज़्यादा फंक्शन करता है। ये एंटी कोडॉन लूप जो रहता है ये क्या करता है, एम आर एन ए को कोडॉन को रिकॉग्नाइज करता है और इसमें जो एबनॉर्मल बेस प्रेजेंट रहता है वो होता है इंडोसिन बेस। अब इसमें ये एक टी आर्म होता है, यानी कि फोर्थ वाले में क्या है, इसे अपन डी आर्म बोलेंगे। डी आर्म इसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें डाईहाइड्रोडिन प्रेजेंट रहता है। ये एक एबनॉर्मल बेस है और इसे एक, इसे amino acid synthetase binding site भी कहा जाता है। क्यों कहते हैं हम इसे amino acid synthetase binding site? क्योंकि अमीनो एसिड सिंथेटेज क्या है, एक एंजाइम है जो रिकॉग्नाइज करता है और एक्टिवेट करता है अमीनो एसिड्स को, जिसकी वजह से अमीनो एसिड्स क्या होंगे, थ्री डैश एंड से अटैच हो जाएंगे। यहाँ पे ये क्या अटैच होने लगते हैं अमीनो एसिड्स इस एंजाइम के थ्रू। वो क्या करेगा, रिकॉग्नाइज करता है अमीनो एसिड्स को और उनको एक्टिवेट करता है। अब इसका थर्ड टाइप है M R N A. M R N A क्या है, इंस्ट्रक्शंस लाता है DNA से, ताकि क्या पॉलीपेप्टाइड चेन्स फॉर्म कर सके। और ये two to five percent form में प्रेजेंट होता है पूरे RNA में। इसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का है।
फाइव डैश टर्मिनस में क्या मिथाइलेटेड रीजन होता है जिस, जो कैप की तरह एक्ट करता है और राइबोसोम्स इसमें अटैच होते हैं। इसके बाद आता है नॉन कोडिंग रीजन, देन ये इनिशिएशन कोडॉन है, ये पूरा कोडिंग रीजन हो गया, ये टर्मिनेशन कोडॉन हो गया, ये नॉन कोडिंग रीजन हो गया और ये थ्री डैश टर्मिनस में पॉली ए प्रेजेंट रहता है। अब ये तीन छोटे छोटे टाइप्स के RNA लेकिन हैं। जेनेटिक RNA क्या होगा? कुछ वायरसेस में जेनेटिक RNA प्रेजेंट होता है। जब RNA कैसा जेनेटिक हेरिडिटरी मटेरियल की तरह एक्ट करेगा तो उसे अपन बोलेंगे जेनेटिक RNA. और ये सिंगल स्टैंडर्ड भी हो सकता है, डबल स्टैंडर्ड भी हो सकता है, सिंगल स्टैंडर्ड और डबल स्टैंडर्ड भी हो सकता है। स्मॉल साइटोप्लाज्मिक RNA मतलब ये क्या है, स्मॉल साइटोप्लाज्म, स्मॉल साइज्ड है जो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट रहेगा। ये ऐसा एक RNA कौन सा है, सेवन एस आर है। और एक और है इसमें ये छूट गया, स्मॉल न्यूक्लियर RNA. ये क्या है, स्मॉल साइज RNA है जो न्यूक्लियस में प्रेजेंट रहेगा। अब इसके फंक्शंस, फंक्शंस क्या है, RNA प्राइमर इसेंशियल रहता है DNA रेप्लिकेशन के लिए और ये हेरिडिटरी मटेरियल की तरह एक्ट करता है कुछ वायरसेस में, जैसे कि अपन ने पढ़ा जेनेटिक RNA. और ये क्या एंजाइम एक्टिविटी शो करता है और ये इंस्ट्रक्शंस लाता है DNA से पॉलीपेप्टाइड चेन के फॉर्मेशन के लिए, ये भी पढ़ा अपन ने। अब क्या है RNA और DNA के डिफरेंसेस। अब ये सबसे पहली बात तो ये हुई एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थाइमिन प्रेजेंट रहते हैं आर DNA में, जबकि RNA में थाइमिन की जगह यूरेसिल प्रेजेंट रहता है। और पेंटोज शुगर जो प्रेजेंट रहती है DNA में वो कौन सी होती है, डीऑक्सीराइबोस, और RNA में वो पेंटोज शुगर होती है राइबोस। और DNA क्या डबल स्टैंडर्ड है, RNA सिंगल स्टैंडर्ड है। और इसके जो टाइप्स हैं वो कौन-कौन से, A B C D and Z form of DNA. जबकि RNA के टाइप्स कौन से, T R N A, R R N A, M R N A etcetera. अब जो DNA है वो केवल न्यूक्लियस में प्रेजेंट रहेगा और माइटोकॉन्ड्रिया में, लेकिन कभी भी वो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट नहीं होता है। लेकिन RNA क्या है, न्यूक्लियस में भी प्रेजेंट हो सकता है और साइटोप्लाज्म में भी प्रेजेंट होता है। तो ये इनके मेन डिफरेंसेस हो गए।